आपके साथ मोतिहारी जिले से एक बड़ी खबर निकल कर सामने आ रही है जहां राज़त विधायक अपना स्वागत करवाने पहुचे थे लेकिन उन्हें चोटिल होकर वापस लौटना पड़ा जी हां दरसल जो पूरी खबर है वो आपको बताते हैं मामला पुर्वी चमपारन से जुरा है जहां के सुगौली में स्वागत समारों में पहुचे बिधायक का मंच कारिकरम के दोरान ही जमीन पर आगिरा इस घटा में बिधायक जी चोटी लोगों कर लोटे सुगौली बिधान सभा के राज़त बिधायक शसी बूसन से नागरिक अभिननन समारों में शिर्कत करने अमोदेई गाउं पहुचे थे बिधायक के स्वागत के लिए पूरी तयारी मुकमल कर ली गई थी मंच को फूल और गुबबारों के साथ खुब अच्छे से सजाया गया था मंच पर बिधायक के पहुंसते ही बिधायक के स्वागत में गाउं की लड़कियों ने स्वागत गान्स शुरू कर दिया बिधायक के स्वागत में लड़कियों ने अभी कश्रीदे ही पटलियों शुरू किये थे कि तभी मंच देखते ही देखते जमिन दोज हो गया मंच पर मौझूद सभी नेता धराम से नीचे गिर गया नेताओं को गिरते ही उनके उपर साउंड बॉक्स और कूर्सी गिर गया और चारो तरफ अफरा तफ्री मच गया इसके बाद कारकरम को बंद कर दिया गया जिस समय ये घटना हुई उस समय मंच पर बिधायक सहाब समेत तीन दरजन नेता मौझूद थे इस घटना में कुछ लोग आंसे ग्रूप से घायल भी हुए हैं मोतिहारी में हुई इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है तो विधायक जी को महना पर गया स्वागत करवाना अपना बिल्कुल स्वागत करवाने पहुचे थे और मंच भरभरा कर गिर गया जिसमें वो चोटी हो गया और घायल हो करके उन्हें वापस घर लोटना पड़ा अगर आपको यह ख़पर अच्छी लगी हो और तो हमारे चानल को जरूर सब्सक्राइब किजेगा फेस्बुक पेज को भी लाइक और फॉलो किजेगा धन्यवाद